नमस्कार friends, welcome to Alpana's cooking style. आज हमने बनाया कोलकाता का फेमस Rasgulla. मेरा कोई फ्रेंड्स मुझे Rasgulla का वीडियो डालने को कहा। सबने Rasgulla बनाया तो किसी का कुकर में सीटी लगाने का बाद भी सब नहीं हुआ, तो किसी का बनाते बनाते टूट गया। तो आज हम कुछ Tips के साथ शेयर करेंगे कैसे परफेक्ट soft rasgulla बनाया जाता है। मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया। दूध को मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया। दूध को ज़्यादा बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है, दो तीन बार उबाल आने से हम गैस को ऑफ कर देंगे, क्योंकि उबालते हुए दूध से अगर हम Chena बनाएंगे वो Chena थोड़ी सी सख्त होगा। मुझे Rasgulla बनाने के लिए बहुत ज़्यादा soft मतलब नरम Chena का ज़रूरत है। मैंने दो टेबलस्पून Vinegar और दो टेबलस्पून पानी के साथ मिला के रखा। इसी से हमें Chena बनाना है। आप Vinegar के जगह नींबू के रस भी डाल सकते हैं। दूध दो तीन मिनट ठंडा हो गया। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम Vinegar डालेंगे और चम्मच से मिलाते जाएंगे। जब ये Chena प्रॉपरली बन जाए तब हम Vinegar डालना बंद करेंगे। देखिए ये Chena प्रॉपर बन चुका है, पानी भी थोड़ा से यूलस आ गया। अब हम इस Chena को एक कॉटन के कपड़ा में छान लेंगे। ये Chena को हमने छान लिया। अब इसमें हम ठंडा पानी डालेंगे ताकि Chena का अंदर जो खट्टापन है वो निकल जाए और Chena थोड़ा सा ठंडा हो जाए। इसी तरह हम निचोड़ निचोड़ के Chena से सारे पानी निकाल देंगे और इसे हम एक जगह पे टांग के रख देंगे बीस मिनट के लिए। बीस मिनट हो गया। आप Chena को एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं। देखिए ये Chena बहुत ही soft बना है। मैं इस तरह देखिए हाथली से हमने मसलना है और इसे हम अभी मासल मासल के चिकना बनाएंगे। और ये मसलने के बाद हम डालेंगे एक टेबलस्पून Maida और Maida डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और उसे भी फिर मसल लेंगे। मुझे चार पाँच मिनट इस Chena को मसलना है ताकि प्रॉपरली चिकना बन जाए। ये Chena रेडी है। आप इसे दो पोर्शन में डिवाइड करेंगे। एक पोर्शन से हम गोल Rasgulla बनाएंगे और एक पोर्शन से हम थोड़ा से लंबा शेप वाला Rasgulla बनाएंगे। ये Chena से थोड़ी सी Chena हम हाथ में लेंगे और इस तरह गोल गोल बॉल बनाएंगे। एक बात का ध्यान रखना है, बॉल पे अगर कोई क्रैक आए तो वो Rasgulla टूट जाएगा, तो बॉल में कोई क्रैक नहीं आनी चाहिए। आप चाशनी बना लेते हैं। कढ़ाई में एक कप चीनी डाला और उसी कप में हम चार कप पानी डालना है। Rasgulla बनाने के लिए हमें पतला चाशनी की ज़रूरत है। चाशनी बॉयल होने लगा। आप इसमें डालेंगे एक टुकड़ा नींबू का रस, ताकि जब चाशनी गाढ़ा हो जाए वो क्रिस्टलाइज ना बने। मतलब जब चाशनी गाढ़ा हो जाता है तो चीनी जैसे बनने लगता है, वो नहीं बनेगा।
अब उबालते हुए चाशनी में एक एक करके बॉल डालेंगे। एक साथ हम ज़्यादा बॉल नहीं डालेंगे ताकि इसका टेम्परेचर ड्रॉप ना करे। अब इसे ढककर 10 मिनट कुक होने देंगे। आठ मिनट के बाद ये rasgulla कितना बड़ा बड़ा साइज हो गया। अब इसे बीच बीच में ऐसा हम हिलाते रहेंगे ताकि प्रॉपरली कुक हो सके। और दो मिनट हम पकाएंगे। दो मिनट के बाद ढक्कन खोल के देख लेते हैं और इसे थोड़ा से चम्मच से हम उलट पलट कर देंगे ताकि प्रॉपरली कुक हो सके। और इसका चाशनी भी थोड़ा से गाढ़ा हो गया। अब इसे इसमें थोड़ा थोड़ा गर्म पानी डालेंगे और मिक्स करेंगे। फिर उसके बाद फिर 10 मिनट ढककर कुक करेंगे। झाग से कढ़ाई भर गया तो अभी rasgulla होने वाला है और बीच बीच में हम इस तरह हिलाते जाएंगे। 20 मिनट हो गया, आप ढक्कन निकाल के चेक कर लेते हैं। तो एक rasgulla हुआ कि नहीं हुआ चेक करने के लिए हमने एक कटोरी में पानी ले लिया और एक rasgulla उठा के हम कटोरी में डालेंगे। अगर rasgulla नीचे डूब जाए तो मतलब rasgulla बन चुका है, और rasgulla अगर पानी के ऊपर तैरने लगता है तो इसका मतलब और भी हमें ये rasgulla को पकाना है। अब हम दो घंटे ही कढ़ाई में रहने देंगे, उसके बाद सर्व करेंगे। इसी तरह बाकी Chena से हम लंबा शेप वाला rasgulla बना लिया और उसी प्रोसेस में चाशनी बनाया और एक एक करके चाशनी में rasgulla डाला और 10 मिनट इसे ढक के कुक किया। 10 मिनट के बाद ढक्कन निकाल के चेक किया और थोड़ा से बीच बीच में ऐसे हिलाते गया और चाशनी कम हो जाने से फिर हमने थोड़ा से गर्म पानी इसमें ऐड किया और फिर 10 मिनट ढक दिया। इसी तरह ही हम दूसरा बैच की rasgulla बना के रेडी कर लिया। इसी तरह हमने सारे rasgulla बना के रेडी किया। फेस्टिवल की टाइम है, आप भी घर पे आसानी से बनाइए। करवा चौथ की ढेर सारे शुभकामनाएं मेरी तरफ से। सब जोड़ी खुशहाल ज़िंदगी बिताए। और मेरी रेसिपी अच्छे लगे तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर एंड कमेंट्स कीजिए। फिर मिलेंगे और एक रेसिपी के साथ। Take care.